लोग तंद्र पर आप परहार कर रहे हैं इसलिए हम आपको गोबैक कह रहे हैं और ये बहुत अच्छी शुरूआत है ये बहुत अच्छी शुरूआत है और वियार से कई करांकियों का जनम हुआ है शायद इस तरह के गोदी मीडिया पर भी लगा हम वियार के लोग ही लगा तो जितनी गाडियों में देखेंगे ने जादा तिरंगा है समझ जाए उसके कागज़ पत्तर कम हैं ये भी आज बता रहा हूं अगर पुलिस खड़ी है सड़कपर जेतने भी इंफॉर्समेंट है सड़कपर लग जाएं देखेंगे जिस गाड़ी में सब जादा तिरंगा लगा हूँ चार पाँ जंडा उसको रोक लिजिए एक भी काज़ न मिलेगा ये मतलग क्राइम पर परदा डालने का आड़ बना लिया गया है कि ज्यादा राष्ट बहत्ति दिखाएंगे तो लोग हम पर सक नहीं करेगा पूरा भारत का एक सो पाहितिस करोर बैक्ती तिरं कर जाएगा आप ताकतवर हो जाएंगे आप तिरंगा लेकर लड़ेंगे अपने दुश्मनों से या हथ्यार लेकर लड़ेंगे आप तिरंगा लेकर खाना खाएंगे या बच्चों को खिलाएंगे या पैसे से कमाएंगे तो तिरंगा का ये अपमान है आप को ये बता द के चौथे अस्तंब कहे जाने वाले जिनको हम लोकतंत्र का चौथा अस्तंब कहते हैं अगर वो पक्षपात करने लग जाए तो जनता जनता उसका भी हिसाब करेगी जनता सिर्फ नेताओं का हिसाब नहीं करती है लोक तंत्र में जंता सब का हिसाब कर देती है श्री लंका का उदारन आपके सामने है राश्ट्रती भवन तक को कभजे मेरे लिया सब को भागना पड़ गया जिसके जिसकी गाड़ी निकलने से पहले सदाएं बलंद होती थी सायरंग बजाये जाते थे और एक क जलत प्वैमी को भी शोशल मीडिया पर मत जाईए भारत अलग है लेकिन भारत का लोगतंतर श्री लंका से 50 गुना मजबूत है यहां की जंता जिस दिल खड़ी होगी उस दिन बड़े से बड़ा ताकतवर ताना शाह भी घुटने टेक देगा चुके भारत उस सरधरती का नाम है जहां अनेकों आक्रमनकारी आये भारत की जंता ने भगाया कोई राजनेता ने नहीं भगाया भारत की जंता प्रवद्ध है जब अपक हवा में बारी बारी जू हवा बदली पुर्वा चलता है तो धूल उधर उड़ता और पथिये चलता तो जब हवा बदलेगी एक दिन में सब एकुल हो जाएगा गोदी मीडिया के हम बात करें बॉडी लिंग में चैंज की से हो जगे मतलब एक महीने के अंदर महारास में कुछार बिहार में कुछार बात करें कि जो दोनों जगा सब्ता परिवरतन हो एक जगा बीजेपी को आसिल हुआ ये जगा बीजेपी नगवाया आप लोगों को कोई बात आप लोगों से छुपी हुई है क्या पहले ये बताईए क्या खेल होता है सत्ता में बैठे लोग अपने पसंदीदा अख़बार के एडिटर को कितना एड देते हैं अपने पसंदीदा एंकर को कितना उपहार देते हैं अपने पसंदीदा चैनल क कितना एड देते हैं ये बात हैं कहीं आप छुपी हुई नहीं है तो अगर सरकार से आपको आशिरवाद प्राप्त है और आपको सब कुछ मिल रहा है तो आप अपने किसमत को क्यों बरबाद करेंगे देश बरबाद हो जाए तो हो जाए आज की तारीख में जो मैनिश्ट्र मेडिया है चाहे वो प्रिंट में हो या एलक्ट्रोनिक हो दोनों की स्थिती सेम ये है कि विग्यापन प्राप्त करने के लिए सरकार का आशिरवाद लेने के लिए देश की बली चड़ा रहे हैं जो नान इशू है जो जिससे आम लोगों का कोई लेना देना नहीं है उसको हाईलाइट करके रखना है उसी को ब्रेकिंग निउस बनाना है उसी को सुर्खी बनानी हेडिंग वही रहेगा जो नौन इशू है और जो इशू है आपने कभी इशू पर देखा हेडिंग बनते हुए कि एक आदमी अस्पताल में दम तोड़ दिया नंबर नहीं लगा एक का आदमी जो है डेथ बोडी को मोटर साइकल पर लेकर जा रहा है क्या यह यह बना क्या यह बरेकिंग निउस बना क्या नहीं बनता ना जंता समझ रही है क्या इस तरह से बड़े चैनल के बड़ी पत्रकार बिह में और दे चूकी है वह मोहत्रमा तई जहाद में पिएम के साहथ चलती हैं वह मोहत्रमा अपने नाम के आगे भी गलती से एक बार बोल चुकी है कि मैं हूँ फला फला मोदी तो वाइसी पत्रकार को अगर बिहार की जनता ने और सुन लेजे बिहार की जनता का मतलब हिंदू मुसलमान नहीं अब तक तो यह जाम था मीडिया वालों का एक विक्टिम कार्ड था कि मुसलमान हमको देकर प्रेशान करता है आर भारत को देकर जीनी उसके देकर आज तक को दे इस तरह के तमाम चैनलों को देकर मुसलिम मुहले में जो है जाते हैं तो गोबैक के नारे लगते हैं या उनके धरना परदशन में लेकिन बिहार के लोगों ने ये बता दिया कि नो मुसलिम से कई करांतियों का जनम हुआ है शायद इस तरह के गोदी मीडिया पर भी लगां बिहार के लोग ही लगा है तिरंगा से लेंगे कि जैसे कहरें कि जो राशन बेचने वाले लोग है वो जबरदस्ती तिरंगा खरिदवार है गरीम लोग है जिनको पैसे नहीं है पक्की खबर का 135 करोले Вेक्ति दृंगा ले कर सडप अगर भूमे खराज्भा तो क्या हुआ राशे का वीक तो क्रविगास देश तरक्ति कर जाए गा आप टाकतवर हो जाएंगे आप तिरंगा लेकर इसमार या हथियार लेकर लड़ेंगे आप तिरंगा लेकर खाना खाएंगे या बच्चों को खिलाएंगे या पैसे से कमाएंगे तो तिरंगा का ये अपमान है आपको ये बता दूँ ये सरकार जो कुछ कर रही है लाख राश्टवादी और मना भारत परेमी की बात करे वो लेकिन ये तिरंगे का अपमान होगा यदि किसी पर तिरंगा थोपा जाएगा मैं समझता हूँ सुप्रिंग कोट में सुप्रिंग कोट को इसमें इंटर्फेयर करना चाहिए कि सरकार की ये पॉलिसी सरासर गलत एक बात बताओ आपको दिल्ली में आप खड़े हैं दिल्ली में जितने जुगई जोपड़ी अन खरंगा लगा रहे हैं जितने घयरकानुनी तेजारत करने वाले लोग वों तेरंगा लगा रहे हैं और ऑठामुक जिलूसो में ये और नेकर निकल रहे हैं और दोसरे दर्म को गाली लगत रहास प्रेम तो मुहरम में या आप तिरंगा क्यों ले रहे हैं तिरंगा तो पंद्राइब शबी जनवरी में आपको रखना चाहिए लेकिन धार में कुछ सब में रख रहे हैं और तिरंगा ही लेकर दूसरे धर्म के मस्जिनों और मंदिरों पर आप हमले कर रहे हैं तो यह राश्ट बक्ति और देश प्र इंफॉर्समेंट हैं सड़क पर लग जाएं देखेंगे जिस गारी में सब ज्यादा तिरंगा लगा हुआ चार-पांच जंडा उसको रोक लिजिए एक भी कागद न मिलेगा यह मतलब कराइन पर परदा डालने का आड़ बना लिया गया है कि ज्यादा राश्ट की दिखा कर रहा हूँ चार दिन के बाद मैं भी आपको उता हूँगा परदान तरी जी ने कहा था भाईयो बहनो पच्छतर वर्ष जब आजादी के पूरे होने पर भाईयो बहनो भारत में एक भी ऐसा फैक्टी नहीं होगा जिसके सर पर छट नहीं होगा तो पहली बात तो महीं ब बोलना हूं कई बार कई चैनलों पर बोल चुका हूं क्या पता आप पर भी बोला हूं मेरा नाम हापिस गुलाम सरवर है मेरा घर बेगुसराइज इलाके मुझफरा में हैं जितनी भी एजेंसियां हैं वो एजेंसियां जाकर जाच कर ले मेरा अपना मकान नहीं है दिल्ली मे कि तिरपाल खाइच कर कौन लोग शहर में रह रहे हैं इसका सर्वे क्यों नहीं हो रहा क्या ये पाकिस्तानी बगला देशी है रेड लाइट पर भीक मागने वाले कौन लोग हैं जब 75 वर्ष में सब को घर और घर में नल और जल और सब को आमदनी का जरिया और सब को सामने आएंगे देश के विपक्स के नेताओं को चाहिए कि परदानमत्री जी के इस वादे को देश के सामने लाया जाए और एक सर्वे कराई अब यापाकस्तर पर कितने मकान वाले हैं कितने बिकर्म मकान वाले हैं सारा मामला सामने आ जाएगा